हेलो स्टुडेंट्स आज हम हमारे इस लेक्चर में हमारे बायो का पोर्षन जो है 10th क्लास का उसका 2nd चेप्टर स्टार्ट करेंगे और जैसा की नेम इंडिकेटिड है इस चेप्टर में बचों हम लोग क्या पढ़ने वाले हैं हम पढ़ने वाले हैं प्लांट में दोनों में पढ़ने वाले हैं तो सबसे पहले हम स्टार्ट करेंगे प्लांट में और फिर हम स्टार्ट करेंगे एनिमल में या फिर हम एनिमल में भी पहले स्टार्ट कर सकते हैं इस chapter को समझने से पहले मैं इसका introduction देना चाहूँगा कि आप इस chapter को समझें कि वास्तों में हमें इस chapter में समझना क्या है कि हम इस chapter में किस topic पर focus करने वाले हैं तो just एक example के थूँ हम इसको समझेंगे जैसे कि माल लीजिए कि ये आपके body का क्या है tissue है तो माल लीजिए हमने दो cells का diagram बनाया है जैसा कि आप board पे देख पा रहे हैं तो आप क्या कर रहे हैं? heavy exercise कर रहे हैं ऐसी condition है तो जब आप heavy exercise करेंगे तो हम क्या करेंगे? हम बुलेंगे कि हमारी body को large amount में oxygen चाहिए reason क्या है? exercise के लिए energy चाहिए और energy कौन देगा? oxygen देगा कैसे? breakdown of food से तो breakdown of food के लिए हमें oxygen चाहिए तो oxygen कौन लेके आता है? blood तो ये tissue क्या करेगा? हमारे brain को students message भिजेगा और हम science में message को impulse कहेंगे क्या कहेंगे? impulse तो via impulse, via a narrow cell message sent to our brain कि भाई हमें oxygen चाहिए brain क्या करेगा? analyze करेगा? और ये देखेगा कि इसको oxygen कौन देता है? तो brain क्या करेगा? message भेजेगा heart को कि भाई तू जल्दी जल्दी pump कर ताकि tissue को oxygen मिल सकेंगे clear हुआ? तो heart क्या करेगा? just I am giving example बेटा ये example दे रहा हूँ तो heart वापिस brain को बोलेगा कि भाई मेरे पास oxygen आएगी तभी तो मैं pump करूँगा न? तो brain क्या करेगा? बात तो इसकी भी सही है भाई क्योंकि blood में oxygen आएगी तभी तो heart भेजेगा और बच्चों blood में oxygen कौन देने का काम करता है? lungs तो brain क्या करेगा? now send the message to lungs हमारा brain बेटा lungs को message भूलेगा कि भाई तु जल्दी जल्दी breathing कर ताकि oxygen आए और उस oxygen को heart तक पोचाया जासके और heart उस oxygen को tissue को भेज सके तो student ये क्या था? ये एक तरह से control और coordination दोनों को आप यहाँ देख पा रहे हैं कैसे? हमारी body में जब किसी एक जगह पे कोई requirement है तो उस requirement का बच्चो पूरा करने के लिए हमारी पूरी body के सारे organs वर्क करते हैं ताकि उस condition को normal किया जासके और ये आप इस diagram के थूरू समझ सकते हैं तो ये क्या था? controller कोन है? brain और ये जो आप arrow देख रहे हैं ये क्या है? एक तरह से coordination का तरीका है तो आप इस diagram के थूरू इस chapter को समझ सकते हैं जिसे हम control और coordination कहते हैं Got my point students? कलीर हुआ कि control का मतलब क्या होता है? control करना और coordination का मतलब होता है उनके साथ समन में बनाना कहने का मतलब तालमिल बनाना तो आईए अब हम स्टार्ट करेंगे first topic that is the human nerve system students हम इस chapter में दो topic पढ़ेंगे अगर हम animals को लेके पढ़ें इस chapter को तो आप animals के अंदर जब control coordination पढ़ेंगे तो आप दो topic पढ़ेंगे one is the nerve system and students second is the endocrine system हम कितने system पढ़ेंगे इसमें तो system पढ़ेंगे one is the nerve system and second is the endocrine system और सबसे पहले हम topic start करते हैं that is the nerve system तो nerve system क्या है इसको समझने से पहले आप एक line जो कि आपने 9th क्लास और उससे पहले पढ़ी थी मैं उसी line को यहाँ लिख रहा हूँ क्या पढ़ा था आपने group of cells together make a yes student and answer is tissue tissue together make organ organ together makes organ system and students organ system together make a complete organism तो this is a flow chart we have read in our earlier classes जो हम पिछली classes में पढ़ चुके हैं तो यहाँ हमने क्या लिखा है देखो नरव सिस्टम organ system की जगे क्या लिखा है हमने नरव सिस्टम तो यानि नरव सिस्टम किस से मिलकर बना होगा नरव टीशू से और नरव टीशू किस से मिलकर बना होगा नरव सेल से तो हमने क्या लिखा group of group of narrow cells together make a system in our body and this system is called narrow system तो students हमने क्या कहा कि हमारी बोडी में जो नरव सेल्स हैं वो आपस में मिलके एक system बनाती है और उस system को हम क्या कहेंगे नरव सिस्टम तो आईए अब हम इस नरव सेल का डायागराम देखते हैं और फिर इसकी complete explanation करेंगे कि ये क्या होती है और इसमें कैसे मैसेज जाते हैं तो आईए आप लोग सबसे पहले क्या करेंगे नरव सेल का डायागराम बनाएंगे हम लोग नाव नेक्स्ट इस single tube को students हम लोग double tube बना देंगे clear हुआ एक लंबी लाइन ली हमने अब इस tube को क्या करेंगे students हम नीचे से expand करेंगे और बच्चों क्या करने वाले हैं इस हिस्टे में हम balloon like structures बनाने वाले हैं जैसा कि आप board पे देख पा रहे हैं clear हुआ next point में क्या करेंगे हम लोगी सिस्टे से हम इस तरह की line लेके जाएंगे जैसा कि आप board पे देख पा रहे हैं clear हुआ students now the next हम इन points को इस तरह से change कर देंगे modify करेंगे और ऐसी structures बना देंगे अब हम क्या करने वाले हैं बच्चो यह जो सबसे पहले long tube बनाई है इस long tube में modification करेंगे और some cells इसकी structure में हम cells बनाएंगे देखो जैसे हम बना रहे हैं आपको वैसे ही यह diagram बनाना है clear हुआ यही structure हम लोग इस case part में बनाएंगे clear हुआ students अब क्या करने वाले हैं इस case part में जो सबसे बड़ी cell हमने बनाई है उसके center में एक large size का dark बनाएंगे बाकी हिस्से में बेटा हम लोग dot dot बनाएंगे और यह dot dot जो है यह बाहर आपने जो structures बनाई है वहां तक भी आप इने show कर देंगे clear हुआ आप हम इसकी naming करेंगे naming करने से पहले आप इन cells में alternate में एक dot बनाते जाएंगे यह diagram complete है और this is the diagram of narrow cell और इस narrow cell के बारे में हम पढ़ेंगे पहले इसकी naming कर लेते हैं तो यह जो सबसे पहले आपने सबसे बड़ी cell बनाई है इसे कहते हैं cell body cell body और इस cell body की जो यह छोटी छोटी ब्रांच आप देख रहे हैं इन ब्रांची को कहा जाता है dendrites इस long tube को जो सबसे पहले हम लोग बनाए है student उसे कहते हैं exon और यह जो इसकी exon के boundary में जो cells बनाई है जो without nucleus है उसे कहा जाता है myelin seeth और जिसमें डोट है उस cell को कहते है सेवान cell और दो myelin seeth के बीच का जो हिस्सा है इसे बोला जाता है node of rain wear अब आगे यह जो exon का ending part है इसे बोलेंगे student narrow ending यह जो बल्ब लाइक structure आप देख रहे हैं बच्चो इसे कहा जाता है synaptic knob क्या कहेंगे हम इसे synaptic knob अब आगे देखो जो इसके अंदर liquid होगा उसे कहेंगे cytoplasm और इसके अंदर जो dot like structure आप ने देखी है इस dot like structures को students हम लोग बोलेंगे that is the nissals granules this is the naming of narrow cell यह diagram जो हमने बनाया है student इसे आप क्या कहेंगे इसे हम कहेंगे narrow cell क्या कहेंगे बच्चों मिसे narrow cell ग्लीर हुआ अब हम इसे narrow cell के बारे में पढ़ने आप लोग बॉड़पे ध्यान दें देखें नरव सेल के बारे में आप लोग क्या-क्या लिखने वाले हैं ध्यान से सुनना हम बोलेंगे सबसे पहली बात तो सबसे पहला पॉइंट हम लिख सकते हैं longest cell of our body हमारी body की सबसे longest cell जो है वो हम नरव सेल को कहते हैं नेक्स्ट पॉइंट पे आते हैं, नेक्स्ट पॉइंट है कि जो नर्व सल है students, इसका काम क्या है, conduction of, conduction of, narrow impulse, हमारी बोडी में जो नर्व इंपल्स होती है student, उसकी conduction के लिए responsible है, और नर्व इंपल्स क्या होती है अगर आप से पूछा जाए, तो आप क्या बोलेंगे, कि हमा हमारी बोडी में जो message है, मैं लिख रहा हूँ, कि जो message होते है student, इन message को हम science में, bio में, हम impulse कहते हैं, तो हमारी बोडी में जो message होंगे, उन message की conduction कौन करेगा, that is the narrow cell, जैसे आपको किसी ने touch किया, तो touch करते ही आपको पता लग जाता है, आपके brain के द्वारा, तो message कौन लेके गया, that is the narrow cell, आगे, इसकी length अगर आप ले, longest cell कहा, almost one meter के करीब लेते हैं, next, ये जो narrow cells है, do not repair, ये बेटा रिपेर नहीं होती है, अगर एक बार नरो सल डेमेज हुझे, तो हमारी बोडी की वो नरो सल दुबारा रिपेर नहीं होगी, and not form again, और ना ही हम ये कहेंगे, कि ये दुबारा बनेगी, clear हुआ, next, इसकी type को लेके बोला जाए, तो narrow cell की हम बेटा, दो तरह की type पड़ते हैं, one, सबसे पहले नमबर पे आप लिख सकते हैं, sensory narrow, क्या लिख रहे हैं हम लोग, sensory narrow, और दूसरे type की बेटा हम लोग लिख सकते हैं, that is the motor narrow, तो कितने तरह की narrow पड़ी हमने, दो तरह की narrow पड़ी, sensory narrow और motor narrow, अब sensory narrow और motor narrow की हम लोग definition पड़ते हैं, clear हुआ, क्या गाम ने narrow cell को, ये longest cell है, क्या गाम करती है, message को लेके जाती है, और उस message को हम impulse कहते हैं, third, इसकी length कितनी होगी, one meter के करीब होगी, next, do not repair, ना ही य repair होती है, और ना ही दुबारा से बनती है, अगर damage हो जाएं, तो, type कितनी पड़ रहे हैं, दो, sensory और motor, तो आईए, अब हम sensory की definition पड़ेंगे, heading क्या है, sensory narrow, देखिए students, sensory narrow का main function क्या है, कि जैसे आपको किसी ने touch किया, तो touch करते ही हमें पता लग जाता है, कि कोई हमें touch कर र चला, उस वो पता चला, बच्चो, sensory narrow की help से, तो sensory narrow का function क्या हुआ, हम लिखेंगे, these narrow to help in, conduction of message या, conduction of impulse, from body to brain, आपकी body से, brain को message ले जाने वाला, अगर आप से पुछा जाए, तो आप किसका answer देंगे, sensory narrow का, तो sensory narrow के बारे में क्या लिखा, this narrow help in the conduction of impulse, from body to brain, यानि body से, body के किसी भी पार्ट से, brain दक message ले जाने का काम जो करता है, उसे हम sensory narrow केते हैं, और motor narrow क्या लिखेंगे, student firm, motor narrow क्या करेंगे, जाश्ट इससे opposite कर देंगे, जाश्ट इससे opposite मतलब, दीज नारो, carry impulse, from brain to body, ये जो नर्व सोती है, ये message convey करेगी, कहां से कहां, हम लिखेंगे, brain to body, यानि brain से body तक लाने का जो काम करेगा, उसे motor narrow कहेंगे, कलीर हो गया, समझ मैं आपको, अब हम बच्चों पढ़ने वाले हैं, किसके बारे में, अब हम impulse के बारे में पढ़ने वाले हैं, किसके बारे में पढ़ेंगे, impulse के बारे में, तो ध्यान दें, लिशन स्टुडेंट, impulse के बारे में हम लोग क्या कहेंगे, कि impulse जो है, इसे क्या कहा जाता है, message कहा जाता है, जो message हमारी body में बनेगा, उस message को हम impulse कहेंगे, और impulse जो होती है बचों, ये दो तरह से पढ़ी जाती है, या तो हम इसे electrical कहते हैं, क्या कहेंगे, electrical, या हम कहेंगे इसे chemical, किस case में, जब हम conduction की बात करेंगे, किस की बात करेंगे, impulse के conduction की बात करते हैं, बचों, तो हम impulse को दो तरह से पढ़ते हैं, electrical और chemical, बहुत अच्छा कुशन बनता है इस पे, और अगर आप पिछले सालों के paper को उठाओ, तो आप easily कह सकते हैं कि बहुत सारे questions हमें इस में से देखने को भी मिले हैं, clear हुआ, तो जैसे की question बनता पूछा जाता है, मैं आपको question बजाता हूँ, what is the mode of transmission of impulse in a single nerve, यह जो आप नरव देख रहे हैं, what is the mode of transmission of impulse, यह message कैसे भेजेगी, अगर एक ही नरव है तो, और अगर दो नरव हैं तो कैसे भेजेगी, और वो दोनों नरव आपस में जुड़ी वी हैं, नहीं जुड़ी वी हैं, तो उसके आधार पे इस topic से question पुछा जाता है, तो आईए हैं हम बात करेंगे, तो सबसे पहले हम बोलते हैं, आपके लिए एक important point आपको learn करना है, और वो point क्या है, कि within a single nerve, within a single nerve impulse is transported, only in electrical way and the way of transmission is कैसे जाएगी, अब आप ध्यान दे, क्या लिखा हम ने, within a single nerve, ध्यान देने वाली बात है, कि हम एक ही नरव की बात कर रहे हैं, तो within a single nerve, impulse is transported only in electrical way, तो यानि electrical और chemical में से पुछा जाए, और आप एक ही नरव की बात कर रहे हैं, तो answer क्या देंगे, it is transported in electrical way, और इसका direction क्या होगा, अब आप ध्यान दो, इसका direction होगा, कि सबसे पहले message जो है, मैं लिख रहा हूँ, impulse, come on, come on, सबसे पहले, यानि कि first time, सबसे पहले, impulse जो हैं बच्चो, वो किसके उपर आएगा, हम बोलेंगे message आएगा, dendrite के पास, dendrite से कहां जाएगा, हम बोलेंगे cell body, और cell body से कहां जाएगा, तो आप लिखेंगे exon, और exon से कहां जाएगा, तो आप लिखेंगे, that is the narrow ending, क्या लिखा हमने, हमने लिखा कि सबसे पहले impulse जो है, वो dendrite के पास आएगा, बच्चो, dendrite से cell body, cell body से exon, exon से narrow ending, तो ये इसका mode of transmission होगा, अब ही कैसे जाएगा, अब आप डायाग्राम में ध्यान दें, सबसे पहले message कहां आएगा, इंडेंडराइट के पास, और dendrite के पास message आने के बाद बच्चो, ये message उसके बद कहां जाएगा, इस सबसे बड़ी cell के पास, जिसे cell body करते हैं, तो message from dendrite, अगर एक ही नरव की आप बात कर रहे हैं, clear हुआ, समझ मैं आपको, कोई doubt यहाँ पर, अब आगे ध्यान दो,